गुड बॉर्निंग स्टूडेंट आज हम कक्सा 11 लेसर नमबर 7 रोकडबही और उसके प्रकार के बारे में अभियास करेंगे सबसे पहले हम रोधनामचा सिखे इसके बाद साहयक बही शिखे इसके बाद रोकडबही बराबर तो देखो तो यहाँ पे इस प्रकार में हम साहयक बही के महत्वक्र प्रकार रोकडबही का अभियास करेंगे तो यह भी एक साहयक बही का प्रकार है बराबर रोकडबही एक प्रकार की साहयक बही है सामाने रिप से व्यावशय में देखा जाए तो दो प्रकार के व्योभार देखने को मिलते हैं एक रोकड व्योभार और उदार व्योभार शाक के व्योभार में भविशय में रोकड व्योभार में बदल जाते हैं जैसे कि यदि माल का उदार पर विक्रह किया जाये तो हाल में साक्ता व्यवार परन्तो वो बविश्य में निश्य दवदी के बाद विक्रई की उपज होती है मतब कि जो व्यवार प्रेजन्ट में उधार होते हैं लेकिन वो बविश्य में रोकड हो जाता है मतलब के उधार माल पेचा तो बविश्य में उष्की रकम मिलेगी तब वो उपज होगा और उस समय उधार व्यवार रोकड व्यवार बनता रोकड व्यवार रोका लेखा करने के ने रोज नाम चाके उप विभाग के रूत में रोकड बही की व्यवस्ता मतलब के रोकड व्यवार का लेखा करने के लिए रोज नाम चामें उप विभाग मतलब उसका दूसरा विभाग जो है उसका रोकड बही की व्यवस्ता की के रोकड बही का रोकड व्यवार का लेखा करने के लिए तैयार की जाने वाली सायक भई को रोकड भई कहते हैं मतलब कि एकाउंट के अंदर जो भी व्योक्षाई के अंदर जो भी रोकड व्यवार होते हैं तैसे रोकड व्यवार को लेखा करने के लिए जो सायक भई तैयार की जाती है उसको रोकड भई कहते हैं रोकड बही में रोकड व्यवारों का लेखा किया जाता है रोकड आवग और रोकड जावग का लेखा रोकड बही में किया जाता है मतब कि ये रोकड बही जो बनती है तो नाम पर से ही पता चलता है कि उसमें सीर रोकड व्यवार का लेखा होता है रोकड आवं और रोकड जावक का लेखा होता है और रोकड भाही बनाने से पता चलता है कि निश्चिस समय यूधी में मतलब कि एक साल में, एक दिन में, एक महिने में, एक हफ्ते में ऐसे निश्चिस समय में रोकड सेस मतलब कि हमारे पास cash balance कितना है वो हम जान सकते तो रोकड भई या रोधनामचा और रोकड खाता ऐसे दोनों की जरूरत पूरी करता है मतलब के रोकड भई जो है वो रोधनामचा और रोकड खाता मतलब के ये रोकड भई जो है वो वन टाइप अप रोकड खाता ही कारण की रोकड भाई खाता के स्वरूप में तयार की जाते हैं मतलब के रोकड भाई जो है वो खाता के स्वरूप में तयार होती है खाता में क्या होता है लेफ साइट पर उधार और राइट साइट पर जमा वेशी ये रोकड बही जो भी आवख होती है वो उधार बाजो लिखना जाता है और जो भी जावख होती है वो जमा बाजो क्योंकि रोकड का नियम है कि रोकड धंदी में आये तो उधार होता है और रोकड धंदे में से जाये तो जमा होता है इसके बाद रोकडबाई की उप्योगीता और उसका महत्वा पहला है समाई और श्रम का बचाव तो रोकडबेवारों को रोधनामचा में लिखे बीना सिधे ही रोकडबाई में लिखते हैं जिसे रोकडबाई खाता अलग-अलग रोकड खाता अलग से बनाया नहीं जाता है मतब कि एकाउंट के अंदर जो रोकड वेवार होता है उसका रोधनामचा नहीं लिखते हैं उसको डाइरेक रोकड भई में उसका लेखा होता है इसलिए रोकड खाता अलग से नहीं बनाया जाता है इसलिए कर सकते हैं कि रोकड भई ये रोधनामचा और रोकड खाता दोनों की जुरुद पूरी करता है मतलब कि रोधनामचा में भी रोकड वेवर का लेखा नहीं होता है और रोकड खाता में भी उसका लेखा नहीं होता है इसलिए रोकड बही जो है वो रोधनामचा और रोधनामचा और रोकड काता दोनों की घर्ष पूरी करता है इसलिए यहाँ पे समय और स्रम का बचाव होता है शेकन पॉइंट है स्रम विबाजन का लाग रोकड बही जो है वो रोधनामचा से अलग रखी जाने से उसे तैयार करने की जिम्मेदारी अलग से किसी निश्चित की गई व्यक्ती को शौपा जाता है इसलिए श्रम विबाजन मतलब कि एक कार्य का विबाजन होता है और उसका लाग दंदे में प्राप्द होता है इसके बाद रोकड से इसकी जानकारी रोकड बही जो है वो रखते है वो प्रति दीन की मतलब कि दीन की अंत में अथवा तो जो निश्चित की अगाश शमय की अंत में एक हपते के बाद 15 दिन के बाद महिने के बाद जो रोकड से शे वो हम जान सकते है इसके बाद गबन अथवा तो कपड की जानकारी प्राप्त करना है, प्रतिदीन या निश्चित समय के अंत में रोकड वहिकासेश निकाला जाने पर हाथ पर वास्तविक मतलब के एच्छुल खरेखर रोकड जो है उसके सेश के साथ उसकी तुलना कर सकते, अगर यदि उसमें कोई भूल हो, अ आवश्यक्ता और व्यवारों के श्वरूप और प्रमाण, अनुशार अलग-अलग प्रकार से रोकड बही तयार कर सकते, मतलब के जैसा धन्दा होता है, वैसे इस साथ से अलग-अलग प्रकार से रोकड बही तयार कर सकते, यदि तीन खाने वानी रोकड बही तयार की जा हुआ इसके बाद रोकडबை के प्रकार रोकडबै के मुख्यू तीन प्रकार हैं एक साधारा रोकडबै、 इसके बाद दो खानवाली रोकडबै और से बाद तीन खाने वाली रोकड भई रोकड और बैंक खाने वाली रोकड भई और बैंक और बट्टा खाने वाली रोकड भई बराबर और इसके बाद तीसरा है तीन खाने वाली रोकड भई तो तीन खाने वाली रोकड भई जो है इसके अंदर रोकड बट्टा और बैंक ऐसे तीन खाने वाली नोकड बही होती है ओके आगे हम और देखेंगे साधरा नोकड बही का नमुना और उसके बाद हम देखेंगे इक्वेशन ओके